Bihar में एक महिला ने अपनी ही मासूम सी बच्ची का गला घोंटकर हत्या कर दी, फिर घर में ही चावल के ड्रम में उसके शव को छिपा कर रख दिया। अब पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया है। आइए आपको बताते हैं क्या है पूरा मामला। नमस्कार, मैं पंखुड़ी श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं amar ujala. कहते हैं कि कोई भी लड़की शादी के बाद मातृत्व सुख प्राप्त करने के लिए न जाने कितना जतन करती है। बच्चा नहीं होने से बड़े बड़े नर्सिंग होम का चक्कर लगाते हैं या फिर झाड़ फूंक तक का सहारा लेते हैं, लेकिन हर हाल में संतान सुख प्राप्त करने की ललक रहती है। लेकिन हम सारण की एक ऐसी महिला की चर्चा करने वाले हैं जो अपनी दूधमुही नवजात का अपने ही हाथों गला घोंटकर उसकी हत्या कर दी है। घटना सारण जिले के तरैया थाना क्षेत्र के माधोपुर गांव की है, जहां की एक अभागी मां क्रूरता की सभी हदों को पार करते हुए कातिल बन गई। आरोपी महिला की पहचान उक्त गांव के बीड़ी राय की पुत्र वधु और सोनू राय की पत्नी नीरू कुमारी के रूप में हुई है, जिसने अपने गर्भ में 7 माह तक रखने के बाद विगत महीने एक बच्ची को जन्म दिया। उसको प्यार से वह सिमरन बुलाती थी, लेकिन जब सिमरन 1 माह की हुई तो नीरू ने उसकी गला घोंटकर हत्या कर दी। फिर उसके शव को घर में ही चावल के ड्रम में छिपा कर रख दिया। घटना 4 सितंबर की संध्या की बताई जा रही है, जिसका पर्दाफाश 4 दिनों बाद तरैया थाना के थाना अध्यक्ष आशुतोष कुमार सिंह, अपर थाना अध्यक्ष प्रवेश कुमार और महिला एसआई श्वेता गुप्ता ने अपनी सूझबूझ से की। पुलिस की गिरफ्त में आई उक्त महिला ने दूधमुही बच्ची की हत्या के कबूलनामे में बताया कि उसकी पुत्री का जन्म 7 माह पर ही हो गया था, जिस कारण बच्ची पूरी तरह से अस्वस्थ थी। उसका शरीर भी पूर्ण रूप से विकसित नहीं होने के साथ ही वह सुंदर भी नहीं थी। बच्ची अपने मां के स्तन को मुंह से पकड़कर दूध भी नहीं पी पाती थी। मां अपने स्तन से खुद दूध निचोड़कर चम्मच से दूध पिलाती थी। मां को लग रहा था कि उसकी बच्ची बड़ी होकर अपंग हो जाएगी, उसकी पहली संतान ही अपंग हो जाए वह ऐसा नहीं चाहती थी, इसलिए बच्ची को अपनी जिंदगी से दूर करना चाहती थी। जब 4 सितंबर को घर में कोई नहीं था तो उसने अपनी पुत्री का गला घोंटकर उसकी हत्या कर उसके शव को घर के बरामदे में रखी चावल के ड्रम में ही छिपा दिया। फिर बाथरूम गई और 10 मिनट के बाद बाहर निकलते ही बच्ची के गायब होने की हाई प्रोफाइल ड्रामा शुरू कर दिया, ताकि उस पर कोई शक नहीं करे। तरैया थाने के पुलिस को आरोपी मां ने बताया था कि वह अपनी बच्ची को बिस्तर पर सुलाकर टॉयलेट गई थी और जब लौटी तब बच्ची गायब थी, जिस पर पुलिस ने तुरंत कार्रवाई करते हुए गुमशुदगी की प्राथमिकी दर्ज कर ली और डॉग स्क्वाड के साथ घटनास्थल पर पहुंची और 4 सितंबर बुधवार की रात को पूरी रात पुलिस ने बच्ची की बरामदगी के लिए जगह जगह छापेमारी की, लेकिन पुलिस खाली हाथ लौटी। फिर अगले दिन 5 सितंबर गुरुवार को बच्ची का शव उसी घर में रखे एक चावल के ड्रम से पुलिस ने बरामद कर लिया। बच्ची का शव जब बरामद हुआ तो शव देखने से ऐसा प्रतीत हो रहा था कि बच्ची की हत्या गला दबाकर ही की गई है। फिर पुलिस ने शव का पोस्टमार्टम कराया और परिजनों को सौंप दिया। उसके बाद अनुसंधान के दौरान पुलिस ने 7 लोगों को हिरासत में लेकर बारी बारी से पूछताछ की। हालांकि अंत में घटना के 4 दिनों बाद मां नीरू कुमारी ने अपना जुर्म कबूल कर लिया और पुलिस को सच सच सब कुछ बता दिया, जिसके बाद हत्या की गुत्थी को स्थानीय तरैया थाने की पुलिस ने सुलझा लिया। महिला के इस तरह के अपराध में किसी पड़ोसी या गांव के लोगों का हाथ नहीं था, लेकिन बच्ची के परिवार वालों ने बच्ची के गायब होने का जिस तरह से हाई प्रोफाइल ड्रामा किया और पुलिस ने डॉग स्क्वाड टीम के साथ उनके घरों और रिश्तेदारों के यहाँ छापेमारी की, यह सब देखकर सभी लोग भयभीत और सहमे हुए थे। पड़ोसियों को डर था कि कहीं घरेलू दुश्मनी के कारण किसी निर्दोष का नाम हत्या के मामले में ना आ जाए, इसलिए सभी पड़ोसी और ग्रामीण पुलिस के अनुसंधान पर सरसरी निगाह लगाए हुए थे। अब पुलिस के सही अनुसंधान के बाद ग्रामीणों ने राहत की सांस ली है, जिस कारण स्थानीय थाना क्षेत्र में तरैया पुलिस की बहुत प्रशंसा हो रही है। इस मामले में स्थानीय थाना अध्यक्ष आशुतोष कुमार सिंह का कहना है कि इस बड़ी क्रूरता भरी हत्या की मुख्य आरोपी मृतिका की मां नीरू कुमारी है, जिसने अपने बयान में जुर्म कबूल कर लिया है। आरोपी नीरू को जेल भेज दिया गया है। पुलिस का कहना है कि उसके विरुद्ध स्पीडी ट्रायल के तहत कार्रवाई की जाएगी। मामले पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और इस तरह की और खबरों के लिए देखते रहिए amar ujala.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।